नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो के साथ। अभी आप मेरे पीछे देख पा रहे हो, यह 2024 की न्यू Honda Shine 125। इस बाइक में आपको क्या-क्या features मिलते हैं, mileage कितना देती है, top Speed कितने तक जाती है, Specification क्या है और 2024 में इसकी नई ऑन रोड कीमत क्या पड़ने वाली है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस Video में देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो gtt technology channel को subscribe जरूर कर दीजिएगा।
तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट वाले सस्पेंशन से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के, जिसके दोनों ओर कंपनी ने यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर प्रोवाइड करा है। अस्सी सौ अठारह का यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर दिया गया है, अठारह इंचेस का आपको ब्लैक कलर का एलॉय देखने को मिल जाता है। एमआरएफ कंपनी की आपको टायर दी गई है। और यहाँ पे आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड की बिल्ड क्वालिटी देख सकते हो। जैसा कि होंडा के सभी बाइकों में आपको बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। दोस्तों ये बाइक दो वेरिएंट में आता है, डिस्क और ड्रम। जैसा कि इसके फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलता है तो यहाँ पे आपको 240 एम एम के डिस्क ब्रेक दिए गए, निसिम का आपको कैलिपर मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ यहाँ पे आप इसका फ्रंट वाला वाइजर देख सकते हो, जिसके ऊपर आपको होंडा की स्टिकर वर्क दी गई है। काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाती है। साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो ड्यूअल टोन कलर के यहाँ पे आपको ग्राफिक्स दिए गए हैं व्हाइट और ग्रे कलर के। बल्ब वाले आपको फुल्ली फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। बाय the way अगर आपका बाइक कभी गिरता भी है तो टूटने का खतरा बिल्कुल कम रहता है। और सामने से यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो। Multi reflector halogen headlamp setup यहाँ पे आपको मिल जाते हैं लो बीम और हाई बीम के साथ। बाकी अगर इसकी डायमेंशंस की बात करें तो 113 केजी की आपको कर्व वेट दी गई है। हाइट आपको 1016 एम एम का मिलता है, लेंथ आपको 2046 एम एम की दी गई है और विड्थ आपको सात सौ सैंतीस एम एम की मिल जाती है। सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है, 791 एम एम का आपको हाइट मिल जाता है। और यहाँ पे आप सीट की कुशन की क्वालिटी को भी देख सकते हो। इसके साथ साथ सीट कॉल पे यहाँ पे आप देख सकते हो साइन की आपको स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। नीचे साइड में भी आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स दिए गए हैं, सिंगल पीस का आपको ग्रैब हैंडल मिलता है। बाकी दोस्तों फ्यूल टैंक की ओर चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको थ्री डी में बैजिंग देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ में। थ्री टोन कलर के यहाँ पे आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं व्हाइट, ब्लैक और ग्रे कलर के। फुल मेटल बॉडी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। 10.5 लीटर की आपको कैपेसिटी दी गई है और E-20 का आपको स्टिकर वर्क मिल जाता है, जैसा कि बिल्कुल लेटेस्ट वाला मॉडल है। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो, मीडियम सॉफ्ट टाइप के आपको क्लच दिए गए हैं। पासिंग और अपर डिपर की आपको इंटीग्रेटेड स्विच मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर, नीचे में आप हॉर्न की स्विच देख सकते हो। बाकी दोस्तों इस बाइक में आपको वारंट देखने को नहीं मिलता है। कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको हैंडल बार मिलता है, जिसके सेंटर में आप देख सकते हो होंडा की आपको स्टिकर वर्क दी गई है।
दूसरी ओर आपको इंटीग्रेटेड सेल्फ स्टार्ट और इंजन किल की स्विच आपको देखने को मिल जाती है। बाकी फुल्ली एनालॉग आपको स्प्लिट वाले मीटर कंसोल दिए गए हैं, जिसके लेफ्ट साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो स्पीडोमीटर दिया गया इकोनॉमी जोन के साथ, ओडोमीटर यहाँ पे आप देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग, मेन हेडलाइट की वार्निंग यहाँ पे आप देख सकते हो और दूसरी ओर यहाँ पे आपको फ्यूल गज दिया गया है। गियर न्यूट्रल की यहाँ पे आप वार्निंग देख सकते हो, साइड स्टैंड की वार्निंग और यहाँ पे आपको चेक इंजन की लाइट मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो साइन आपको लिखा मिल जाता है और यहाँ पे आपको की पॉइंट दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों ये बाइक आपको सिंगल पीस हॉर्न के साथ आती है। कैटलिटिक कन्वर्टर यहाँ पे आप देख सकते हो, ऑक्सीजन सेंसर आपको देखने को मिल जाता है। इंजन पे यहाँ पे आप होंडा की ब्रांडिंग देख सकते हो, 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। यहाँ पे आप इसका सेंटर स्टैंड देख सकते हो, राइडर का यहाँ पे आपको नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ साइड स्टैंड कटअप जैसे आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो चलिएगा इस फाइनली अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इस बाइक में आपको मिलता है एक सौ तेईस दशमलव नौ चार सीसी का air cool 4 stroke 2 valve B S six F I engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है दस दशमलव सात चार पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है ग्यारह एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। टॉप स्पीड आपको 105 किलोमीटर पर आवर के आसपास का मिलता है और साइड पैनल पे आप देख सकते हो यहाँ भी आपको क्रोम की ट्रीटमेंट देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ 125 की आपको स्टिकर वर्क दी गई है और पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुट रेस्ट देख सकते हो। लेडी पिलियन सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड दिया गया जिसमें आप देख सकते हो फाइबर का भी टच आपको मिलता है और यहाँ पे आपको फुल चैन सेट की कवरिंग मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ में। रेयर वाले सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक टाइप के फुल्ली एडजस्टेबल वाले सस्पेंशन दिए गए। बॉक्स वाले यहाँ पे आपको स्विंग आर्म दिए गए जिसके ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो इसके फ्रंट और रेयर में कितना टायर प्रेशर रखना है ये भी जानकारी आपको देखने को मिल जाती है। सीट लॉकर यहाँ पे आप देख सकते हो। पीछे की ओर चले तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको इसका लुक देखने को मिल जाता है। टेल लाइट के ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। बल्ब के यहाँ पे आपको टेल लाइट दिए गए हैं। बल्ब के आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। यहाँ पे आप इसकी बिल्ड क्वालिटी भी देख सकते हो, नंबर प्लेट लगाने की आपको जगह दी गई है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप रेयर वाले मड गार्ड की भी बिल्ड क्वालिटी देख सकते हो, काफ़ी फ्लेक्सिबल ये आपको देखने को मिल जाता है। रिफ्लेक्टर देख सकते हो। दूसरी ओर इस साइड से भी यहाँ पे आप देख सकते हो साइन की आपको स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। 130 mm का आपको रेयर में ड्रम ब्रेक मिलता है और इसके रेयर में भी यहाँ पे आप देख सकते हो 80 118 का आपको ट्यूबलेस टायर दिया गया है। रेयर वाले टायर की पैटर्न को यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो और यहाँ पे आप इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो जिसके ऊपर आपको क्रोम के फिनिश के साथ मफलर गार्ड मिल जाता है। ये आपको मेटल बॉडी की देखने को मिलती है और यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। इसके साथ साथ ई एस पी की आपको स्टिकर वर्क दी गई है, 125 की स्टिकर वर्क यहाँ आपको मिल जाती है।
और इस साइड से भी यहाँ पे आपको क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं। राइडर का नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो, ब्लैक कलर का आपको ब्रेक पैड दिया गया है। और इंजन पे यहाँ पे आप होंडा की ब्रांडिंग देख सकते हो। यहाँ पे आपको इसका किक लीवर देखने को मिल जाता है। और इंजन के ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप इसका स्पार्क प्लग देख सकते हो, कैटलिटिक कन्वर्टर आपको देखने को मिल जाती है। तो चलिए फाइनली अब बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की। तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही वो है तिरासी हज़ार अड़तालीस रुपीज़ और ऑन रोड कीमत पड़ने वाली है अंठानवे हज़ार छः रुपीज़। और दोस्तों अगर आप इसका ड्रम ब्रेक वाला वेरिएंट लेते हो तो उसकी एक शोरूम कीमत पड़ेगी उनचालीस हज़ार अड़तालीस रुपीज़ और उसकी ऑन रोड कीमत पड़ेगी तिरानवे हज़ार छः सौ सात रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दिया Prashant Motors, Kalambagh road, Lenin Chowk, Muzaffarpur स्थित शोरूम में। यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, होंडा के किसी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। अगर आप भी अपनी सिटी के ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और gtt technology channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।